सब्सक्राइब कीजिए टेक्नो विक्रांट चैनल को और बेल आइकन बजाईए आल कीजिए लेटेस्ट अपडेट वीडियो देखने के लिए हलो दोस्तो टेक्नो विक्रांट मैं आप सभी का स्वागत हैं सो फैनली रियल्मी वालों ने अपने रियल्मी UI 5.0 का अपडेट जो है सेप्टेमबर 2023 से स्टार्ट कर दिया था जो की रियल्मी GT2 Pro से स्टार्ट हुआ था और अभी तक दोस्तो काफी सरे डिवाइसेस के अंदर रियल्मी UI 5.0 का अरली एक्सेस, बीटा और स्टेबल अपडेट प्रोवाइट करवा दिये हैं और आज की इस वीडियो में मैं आपको रियल्मी UI 5.0 का फूल रिव्यू देने वाला हूँ दोस्तो जिसमें आपको कौन-कौन से new feature से देखने को मिलेगा वो यहाँ पर बताने वाला हूँ साथ ही अपडेट के बाद कौन-कौन से bug से देखने को मिले इसके अलावा इसका looks और design वगरा किस टैप से देखने को मिलता है साथ ही इसका performance वगरा किस टेप से देखने को मिलता है तो यहाँ पर मैं one by one सभी कुछ cover करने वाला हूँ दोस्तो तो इसके लिए वीडियो में last तक बने रहिएगा तो चलिए start करते हैं अब यहाँ पर features वगरा के बारे में बात करने से पहले यहाँ पर मैं आपको बता दू कि मैं जो features बताऊंगा वो किसी-किसी devices में early access, beta update में देखने को मिल चुका है और किसी-किसी devices को अभी तक देखने को नहीं मिला है लेकिन आगे आने वाले update में देखने को मिल जाएगा साथ ही दोस्तो जैसे कि always on display वगरा है वो AMOLED display वाले set में ही support करता है IPS या LCD panel वगरा में support नहीं करता है तो आप यह मत कहिएगा कि दोस्तो यह features तो मेरे में नहीं है आपके device में जो-जो features support करने वाला है वो आपको जरूर मिलेगा तो इसके लिए आप stable update का wait कीजिएगा अगर stable update मिल गया होगा तो आप अपने handset में जाकर check कीजिए आपको यह सभी features देखने को मिल जाएगा इसके लाओ बात कीजिए features और changes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो home screen के अंदर यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपको home screen जो है पहले की तरह ही देखने को मिलता है simple सा लेकिन दोस्तो जैसे ही home screen को आप pinch करते हैं या tape करके रखते हैं तो यहाँ पर आपको कुछ इस टेप से layout और changes देखने को मिलता है साथ ही दोस्तो यही पर ही आपको wallpaper option देखने को मिलता है जिसमें आपको old वाला ही इसका layout देखने को मिलता है लेकिन दोस्तो जो static wallpaper है वो यहाँ पर आपको पूरे की पूरे change देखने को मिलता है आप देखेंगे आपको यहाँ पर काफी सारे new wallpaper देखने को मिलता है इसके लाव बात किजाए notification की यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपको कुछ ही इस टाइप से notification देखने को मिलता है जो कि आपको पूरे की पूरे old वाला ही notification देखने को मिलता है यहाँ पर आपको notification पेनल में कोई भी changes देखने को नहीं मिलता है इसके लाव बात किज़े अगले changes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting UI के अंदर यहाँ पर आप जैसे ही setting में जाएंगे यहाँ पर आप देखेंगे आपको पहले की तरह ही इसका icon देखने को मिलता है लेकिन दोस्तो आप गवर से देखेंगे तो आपको यहाँ पर हर एक features और name के बीच में आपको lining देखने को मिल जाता है साथ ही दोस्तो इसका जो cards वाला option है वो भी छोटा छोटा हो गया है साथ ही जो features का name और icons है उसको काफी पास पास कर दिया है पहले दोस्तो थोड़ा दूर दूर में रहता था साथ ही जो lining देखने को मिल रहा है वो यहाँ पर देखने को नहीं मिलता था इस lining के वज़ा से दोस्तो features और icons वगरा आर भी better और cool देखने को मिल रहा है साथ ही दोस्तो किसी-किसी features को एक में attach कर दिया है और उसका name वगरा जो है थोड़ा बहुत change कर दिया है आप देखेंगे पहले कुछी इस टैप से setting UI देखने को मिलता था लेकिन realme UI 5.0 के update के बाद आपको कुछी इस टैप से setting UI देखने को मिलता है इसके अलाओ बात कीज़े अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो photos app से के अंदर smart cutout का यहाँ पर दोस्तो अगर आप photo app में जाएंगे कोई सभी photo अगर आप select करते हैं चाहे वो group photo हो या single photo जैसे ही आप long press करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ magic type का देखने को मिलता है जिसके बाद दोस्तो आपको copy, share, share यह सब करने का option देखने को मिल जाता है उसको अगर आप share करना चाहते हैं तो proper way में आप smart cutout features के यूज के बाद इसको save कर सकते हैं कुछी step से और अगर आपको किसी को send और share अगर करना है तो direct आप share कर सकते हैं साथ ही अगर आप इसको file doc में store करना चाहते हैं तो file doc features में भी इसको आप use कर सकते हैं यहाँ पर आपको smart cutout features देखने को मिल जाता है इसके लाव बात की जाए अगले changes की तो वो आपको मिलता है दोस्तो wallpaper change करने के time पर यहाँ पर दोस्तो अगर आप किसी भी wallpaper को change करते हैं जैसे ही set as wallpaper करके apply करते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको कुछ इस type से इसका layout देखने को मिलता है पहले दोस्तो आपको center align में देखने को मिलता था उसको यहाँ पर change करके left align कर दिया है जो की काफी cool look देखने को मिलता है पहले से यहाँ पर काफी better look देखने को मिल रहा है इसके लाव बात कीज़े अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो photos apps या फिर gallery के अंदर यहाँ पर दोस्तो पहले आप collage वगरा बनाने के लिए image वगरा select करते थे तो यहाँ पर आपको collage का option देखने को मिलता था आप देखेंगे आपको कुछ ही इस टेप से GIF देखने को मिल जाएगा यहाँ पर दोस्तो GIF को select करने के बाद यहाँ पर आप photo चेंज कर सकते हैं ratio सेलेक्ट कर सकते हैं speed और direction और चेंज कर सकते हैं तो यहाँ पर आपको GIF create करने के लिए एक new create option add कर दिया है इसके लाओ बात कीज़े अगले features की तो वो आपको मिलता है दोस्तो fluid cloud या फिर dynamic.features यहाँ पर देखेंगे दोस्तो अगर आप recording वगरा करते हैं तो जैसे ही यहाँ पर recorder को on करते हैं और home screen को प्रेस करते हैं तो यहाँ पर उपर के side देखेंगे आपको fluid cloud या फिर dynamic.features देखने को मिल जाता है इसको दोस्तो आप थोड़ा से long press करेंगे तो आपको कुछ इस टाइप से देखने को मिलता है जिसके तुरू आप pause play कर सकते हैं या फिर save वगरा कर सकते हैं साथ ही अगर आप screen recording अगरे करते हैं तो यहाँ पर उसका भी आपको dynamic.features कर दिया है लेकिन दोस्तो यह features अभी कुछ-कुछ apps में ही देखने को मिल रहा है में भी हो सकता है आगे आने वाले update में और भी apps में यूज करने को मिल जाए इसके लावा बात की जाए अगले change की तो वह आपको मिलता है दोस्तो real me share के अंदर यहाँ पर दोस्तो अगर आप किसी को image वीडियो अगरा फाइल वागरा शेयर करते हैं तो यहाँ पर आपको new changes देखने को मिलता है यहाँ पर देखेंगे आपको photo अगरा देखने को मिल जाता है साथ ही अगर कोई photo अगरा नहीं डाले रहते हैं उसमें आपको brand का नेम देखने को मिलता है, साथ ही आपको छोटा सा फोन का आइकान देखने को मिल जाता है, पहले दोस्तो लोगो देखने को मिलता था, लेकिन आप पुरक पुरक ब्रैंड का नेम लिखा हुआ मिलता है, साथ ही आपको छोटा सा फोन का आइकान देखने को मिल जाता है, साथ ह वो आपको मिलता है दोस्तो सेटिंग के अंदर connection and sharing के अंदर यहाँ पर देखेंगे दोस्तो आपको ओ और कब features यहाँ पर add कर दिया हैं यह features दोस्तो cloud storage features हैं जिसमें आप अपने file data image वगरा को cloud में store कर सकते हैं जिसको आप online कहीं से भी use कर सकते हैं उसके लिए दोस्तो आपको cloud.realme.com में जाना है उसके बाद आपको आप अपने password ID वगरा डाल कर online कहीं से भी data को use कर सकते हैं यह features दोस्तो पहले special features के अंदर था लेकिन आपको connection and sharing के अंदर देखने को मिल जाता हैं साथ ही यहीं पर आपको realme share का option देखने को मिल जाता हैं पहले यह realme share देखने को नही अगर जाते हैं तो आपको यहाँ पर turn on 10 minute का option देता हैं अगर 10 minute में आप कुछ भी send कर लेते हैं तो ठीक है नहीं तो वो automatic बंद हो जाता हैं उसके बाद आपको फिर से on करना पड़ेगा तो यहाँ पर आपको realme share का option add कर दिया है साथ ही यही पर आपको link to window का new features देखने को मिलता हैं जिसके थूँ दोस्तों आप अपने phones को PC या laptop वगरा से control कर सकते हैं एक्सेस कर सकते हैं इसके लिए दोस्तों आपका Microsoft का account होना जरूरी है दोनों device में आप same account से login करेंगे तो आप PC या laptop वगरा से आप अपने handset को control कर सक सकते हैं एक्सेस कर सकते हैं और इसका टेप दोस्तों आपको notification panel मिन की control center के अंदर भी देखने को मिल जाता है इसके लाओ बात की जागले चेंज की तो वह आपको मिलता है दोस्तों setting के अंदर wallpaper and style के अंदर always on display में यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको carbon footprint का new always on display देखने को मिल जाता है जो कि काफी cool लग रहे है दोस्तों यह always on display काफी लोगों को पसंद आने वाला है क्यूंकि काफी cool look के साथ always on display जो है देखने को मिल रहा है साथी दोस्तों यहाँ पर contextual info में जा कर देखेंगे तो यहाँ पर आपको food delivery और music playback का option देखने को मिलता था जिसको यहाँ पर food delivery का option हटा कर smart suggestion का option add कर दिया है जिससे कि दोस्तों आप always on display के थूँ smart suggestion को यूज कर सकते हैं अगर आपको food delivery और riding, healing और यूज करते हैं तो आप always on display के थूँ smart suggestion को यूज कर सकते हैं साथी दोस्तों smart suggestion को notification और status bar से यूज कर सकते हैं इसके अलावा आप special features में जा कर भी smart suggestion को यूज कर सकते हैं इसके अलावा यहाँ पर icon का option देखने को मिल जाता है जिसे आप click करेंगे तो आपको icon style देखने को मिलता है जिसमें यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तों जो payable वाला option है उसका जो icon का color है उसको यहाँ पर आर भी better और light कर दिया है जिससे की यह icons जो है payable वाला वो काफी better देखने को मिल रहा है साथ दोस्तों यहाँ पर last में आपको more का option देखने को मिल जाता है यह basically दोस्तों आपको theme वाले option मिल ले जाता है जिसमें आपको काफी सरे icon style के साथ theme देखने को मिल जाता है जो की दोस्तों paid वाला है जिसे आप free trial यूज करके 5 मिनट या 10 मिनट के लिए रहता है यह trial वाला आप यूज कर सकते हैं चेक कर सकते हैं तो यह more वाला option 8 कर दिया है ताथी font style में देखेंगे तो आपको जो font style जो है काफी बड़ा सा देखने को मिल रहा था उसको काफी पास-पास और छोटा सा कर दिया है इसके अलावा बात की जाए अगले change की तो वा आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर home screen and lock screen के अंदर यहाँ पर निचेक site देखेंगे show media player on lock screen इस features को on करेंगे और music वगरा प्ले करते हैं तो आप lock screen में ही उसको control कर सकते हैं, play कर सकते हैं, song वगरा को next, previous वगरा करना है तो आप lock screen में ही कर सकते हैं जो कि पहले नहीं कर सकते थे और अगर आप इसको आफ करते हैं तो lock screen में आप music control या media playback को control नहीं कर सकते हैं तो इस features को on करेंगे, तो आप lock screen में music को control कर सकते हैं, इसी साथ दोस्तों यही पर आपको lock screen shortcut देखने को मिलता है, यह दोस्तो realme UI 4.0 में भी था, लेकिन यहाँ पर कुछ new option add कर दिया है, यहाँ पर आप देखेंगे आपको torch, lock screen machine और QR code को add कर दिया है, और अगर आप slave chat वगरा use करते हैं, तो वो भी यहाँ पर आपको show हो जाएगा, तो यहाँ पर new option add कर दिया है, इसके अलाव बात की जाए, अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो, setting के अंदर, sound and vibration के अंदर, यहाँ पर आप देखेंगे दोस्तो, जो इसका layout है, वो आपको पूरे पूरे same देखने को मिलता है, लेकिन आप जैसे ही ringtone या message tone के अंदर जाएंगे, तो यहाँ पर आपको new option देखने को मिलता है, classic theme और equamorphic theme, basically आपको यहाँ पर जाएंगे, तो आपको new ringtone देखने को मिलता है, अब देख सकते हैं, आपको काफी सारे new ringtone देखने को मिल रहा है, जो की काफी अच्छा ringtone देखने को मिलता है, साथी अगर आप charging करते हैं, या क काफी अच्छा सुनने को मिलता है, पहले से यहाँ पर ringtone वगरा जो है, पूरे पूरे चेंज हो चुका है, साथी दोस्तों यहाँ पर more sound का option देखने को मिल रहा है, अलग से, जो की पहले haptic वाले option में रहता था, जिसको आप अलग-अलग करके, यहाँ पर दो option add कर दिया है इसके लाओ बात की जागले change की तो, वो आपको मिलता है दोस्तो, setting के अंदर, notification and status bar के अंदर, यहाँ पर दोस्तों आपको smart suggestion का features देखने को मिलता है, यह features दोस्तों जनरली करता क्या है, जिस प्रकार always on display में food delivery और music playback का option दिया है, उसी प्रकार ये दोस्तों आपको notification panel, status bar, lock screen और always on display में foot delivery और riding high link का new features add कर दिया है जिसको दोस्तों आप on करेंगे तो आपको notification panel, status bar, lock screen या फिर always on display में foot delivery या riding high link का वो आपको सो होगा इसके लाओ बात कीज़े अगले change की तो वो आपको मिलता हैं दोस्तों setting के अंदर, apps के अंदर, यहाँ पर दोस्तों आप app cloner में जाएंगे तो यहाँ पर आपको काफी सारे, I mean कि आपके mobile में जितने भी apps हैं, उसमें से आप पूरे app को clone कर सकते हैं पहले दोस्तों यह limited ही रहता था, लेकिन अब आपको आपके mobile में जितने भी apps हैं, उसको आप double app कर सकते हैं, duplicate कर सकते हैं, clone कर सकते हैं साथ दोस्तों यहाँ पर जो auto launch वाला option रहता था, वो भी यहाँ पर देखने को नहीं मिल रहा हैं पहले यह auto launch वाले option देखने को मिलता था, इसके लाओ बात की जाए अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तों, security and privacy के अंदर, यहाँ पर आप गौर से देखेंगे दोस्तों, पहले password and security और privacy के अलग से दो option देखने को मिलता था, उसको दोनों को merge करके एक option कर दिया है, security and privacy इसमें अगर आप जाएंगे, तो यहाँ पर आपको scanning features देखने को मिल जाता है, जिसके थरूँ आप अपने security and privacy को scan करके, कौन से option में problem है, या किसको allow करना है, या नहीं करना है, वो यहाँ पर देखने को मिल जाता है, I mean कि जो security and privacy है, यह आपको पूरी पूरी changes देखने को म मिलता था, साथ ही icons वगरा देखने को मिलता था, जिसको आप कुछ ही type से कर दिया है, यहाँ पर आपको कोई भी icons वगरा देखने को नहीं मिलता है, आपको direct name देखने को मिलता है, अगर आपको password change करना है, या face unlock वगरा करना है, तो आप यहाँ पर security and privacy के अंदर जाकर device unlock में जाएंगे, तो यहाँ पर आपको screen lock का option और face and fingerprint का option देखने को मिल जाता है, यहाँ से आप change कर सकते हैं, साथ ही नीचे में आपको app lock, hide app, private shape और system cloner का option देखने को मिल जाता है, साथ ही आपको google play system अगरा update करना है, security and privacy के अंदर system and update में जाएंगे, तो यहाँ पर आपको google play system update देखने को मिल जाएगा, तो यहाँ पर से आप google play system को update कर सकते हैं, साथ ही दोस्तों आपको privacy and security को scanning features जो है, यहाँ पर आपको notification panel में भी icons add कर दिया है, यहाँ पर से भी आप security and privacy को scan कर सकते हैं, इसके लाव बात की जागले change की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तों setting के अंदर battery के section में, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों आपको कुछी इस टाइप से battery के option या layout देखने को मिलता है, लेकिन दोस्तों आपको smart charging और stop charging at 80% वाला features देखने को मिल जाएगा, smart charging जिसे आप on करेंगे तो जो आपका charging habit है, उसको यहाँ पर count करके, recognize करके, आपके charging habit के अनुसार यहाँ पर charging को slow करेगा और proper way में charging को perform करेगा, साथ ही अगर आप stop charging at 80% को आन करते हैं, तो यह दोस्तों आपको charging proper way में देखने को मिलेगा, जो कि आपको 80% के बाद, उसके बाद जो charging है, वो stop हो जाएगा, जिससे की जो battery का health है, वो यहाँ पर proper देखने को मिलेगा, जो कि battery health को बचाय रखने में काफी सहायक और मददग इसके लाओ बात कीज़े अगले चेंज की तो वो आपको मिलते हैं दोस्तो charging animation का, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों अभी अगर phone को charge में लगाते हैं, तो आपको जो animation है, वो आपको पूरे पूरे center में देखने को मिलता है, इसके लाओ बात कीज़े अगले features की, तो वो आप को मिलते हैं दोस्तो, camera apps के अंदर, यहाँ पर देखेंगे दोस्तों, आपको कुछी इस टाइप से color OS 14, realme UI 5.0 में कुछी इस टाइप से आपको camera features या layout देखने को मिलेगा, यहाँ पर उपर के side में आप देखेंगे तो आपको screen के size को बड़ा चोटा करने या full screen करने का option द जाएगा, HDR features को आप जानते ही हैं दोस्तो, और interval features या interval shooting का जो features हैं, उसको अगर आप on करते हैं, तो यहाँ पर आपको कितना shorts चाहिए और कितने second में चाहिए उसको आप decide कर सकते हैं, उसके बाद जैसे आप suit button को click करते हैं, तो आपको जितना short चाहिए रहेगा, उतना shorts वो उतने second में click कर देगा, तो यह एक काफी अच्छा features हैं दोस्तो, इसके अलावा अगर आप setting में जाते हैं, तो आपको अभी old वाला ही setting option देखने को मिलता हैं, इसके अलावा दोस्तो, अगर आप नीचे क side more option में जाते हैं, तो आपको कुछ ही इस type से पूरे के पूरे mode देखने को मिलता है, और अगर आप edit करना चाहते हैं, तो आपको उपर के side में edit option देखने को मिलेगा, जैसे ही click करेंगे, तो यहाँ पर आप देखेंगे, आपको काफी cool icon देखने को मिलता है, पूरे पूरे squares design में देखने को मिलता है, जिसे आप hold करके, drag करके, rearrange कर सकते हैं आप अपने use के अनुसार features को add कर सकते हैं, तो कुछ ही step से आपको camera features देखने को मिल जाता है, इसके अलाव बात की जाए अगले change की तो अगर आप lock screen करते हैं, और security के लिए pattern के अलावा number या pin यूज करते हैं, आपको कुछ ही step से dial pad देखने को मिलेगा, जो कि पहले से काफी cool देखने को मिल रहा है दोस्तो, यह आपको by default Android 14 का dial pad देखने को मिल जाएगा, इसके अलाव बात की जागले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो, setting के अंदर, special features के अंदर, smart sidebar में, यहाँ पर देखेंगे दोस्तो, आपको old वाला ही layout और interface देखने को मिलता है, लेकिन यहाँ पर drag करके रख सकते हैं, जिसको यहाँ पर drag and drop करके किसी को भी आप send कर सकते हैं, share कर सकते हैं, आप देखेंगे smart sidebar में आपको उपर में देखने को मिल रहा है, जिसमें आप किसी भी file या image वगरे को यहाँ पर drag करके रख सकते हैं, कुछ ही step से, उसके बाद इसको आ अगर आप recent file जो भी यूज किये रहेंगे वो यहाँ पर so होगा, जिसे आप drag and drop करके कहीं भी share और send कर सकते हैं, इसमें आपको recent में जो भी file वगर अट किये रहेंगे या load किये रहेंगे वो यहाँ पर so होता है, इसके अलवा यहाँ पर देखेंगे दोस्तो, आपको new widgets देखने को मिलता है, यह दोस्तो Google वाला widgets है, जिसमें आपको date और month वगरा देखने को मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, आपको काफी cool widgets देखने को मिलता है, साथ दोस्तो इसमें आपको new option भी देखने को मिलता है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, solid देखने को मिलता है, solid में आपको background पूरे पूरे new color देखने को मिल जाता है, उसके बाद दोस्तो आपको transparent देखने को मिलता है, जो कि आपको lining बस देखने को मिलेगा, आपको पूरे पू वालपेपर की हिसाब से इसका जो टेंपरेचर वाला आइकन देखने को मिल रहा है गोला सा वो वालपेपर की हिसाब से चेंज हो जाकता है इसके अलाओ बात की जा अगले change की तो वो आपको मिलता है दोस्तो setting के अंदर निचिक सेट, additional setting के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे आपको app language का option देखने को मिलता है पहले दोस्तों यह option नहीं था जिसके अंदर आप जाते हैं तो यहाँ पर आप देखेंगे आपको 15-20 apps देखने को मिल रहा है जिसका language आप यहाँ पर से change कर सकते हैं आपको Hindi में चाहिए या English में चाहिए या और किसी भी language में चाहिए आप यहाँ पर किसी भी apps का language चेंज कर सकते हैं I mean कि यहाँ पर आपको app specific language चेंज करने का option add कर दिया है इसके लवा बात की जाए अगले change या features की तो आपको मिलता है दोस्तों camera के अंदर यहाँ पर दोस्तों अगर आप camera से photo अगरे लेते हैं और अगर आप watermark features को on करके रखते हैं तो जैसे ही photo अगरे लेते हैं और view करते हैं camera के अंदर से ही तो यहाँ पर आपको watermark का option देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों इस watermark को photo लेने के बाद भी image से ही आप remove कर सकते हैं या पूरा customize कर सकते हैं फोटो को preview करने के बाद edit में जाएंगे और यहाँ पर watermark option में जाएंगे तो यहाँ पर आप watermark का position चेंज कर सकते हैं font चेंज कर सकते हैं और यहाँ पर information वगरा चेंज कर सकते हैं साथ ही आपको street mode लगाना है या lonely planet mode लगाना है तो आप यहाँ से watermark को पूरा customize कर सकते हैं साथ ही अगर आप watermark को हटाना भी चाहते हैं तो यहाँ पर से आप none भी कर सकते हैं तो यह आपको काफी cool features और better features देखने को मिल जाता है इसका साथ दोस्तों आपको setting UI के अंदर यहाँ पर आप देखेंगे हर एक features में जो भी option या button के रूप में जो भी option दिया है उसका जो blue color है वो यहाँ पर light देखने को मिल रहा है पहले दोस्तों जो blue color रहता था वो थोड़ा dark रहता था लेकिन यहाँ पर light कर दिया है यहाँ पर आप देख सकते हैं पहले कुछी टाइप से blue color देखने को मिल रहता था और अभी इस update के बाद आपको कुछी टाइप से light वाला blue color देखने को मिल रहा है जो कि पहले से थोड़ा better भी देखने को मिल रहा है साथी दोस्तों इस update के बाद जो भी features के बगल में छोटा सा button देखने को मिल रहा है वो थोड़ा सा बड़ा देखने को मिल रहा है अब देखेंगे पहले कुछी टाइप से छोटा सा और थोड़ा लंबा देखने को मिलता था लेकिन अभी जो लंबाई है उसका छोटा कर दिया है थोड़ा मोटा सा देखने को मिल रहा है आइपोन की तरह जो ऐसी बड़ा बड़ा बटन रहता है उसी प्रकार यहाँ पर किसी भी features या function के बगल में आन आप करने का बटन है वो थोड़ा बड़ा सा और मोटा सा देखने को मिल रहा है इसके लाओ बात की जाए अगले चेंज की तो यहाँ पर दोस्तो इस update के बाद पूरे UI में कहीं कहीं पर आपको bold text, light text देखने को मिल रहा है I mean bold के साथ में जो उसका color है उसको यहाँ पर light कर दिया है चाहे वो setting के अंदर हो या फिर home screen में या फिर lock screen में देखने को मिल रहा है लेकिन आपको bold text देखने को मिल रहा है और अगर दोस्तो इन सभी features को आप अभी use करना चाहते हैं तो मैंने अपने telegram group का link जो है वीडियो के description में add कर दिया है यहाँ पर आप आकर color OS 14, realme UI 5.0 and oxygen OS 14 का apk file install कर सकते हैं लेकिन दोस्तो आप carefully install कीजेगा हो सकते हैं दोस्तो आपको apps crashing issue अगरा देखने को मिल जाए तो इसके लिए आप carefully अपने risk में install कीजेगा तो ए रहा realme UI 5.0 का full review दोस्तो यह update आपको मिला है की नहीं मिला है और अगर मिला है तो कौन-कौन से bugs और new features देखने को मिले अप मुझे comment करके जरूर बताइएगा तो इतना ही था दोस्तो इस वीडियो में वीडियो पसंद आया होगा तो like से और subscribe करना ना भुले मिलते हैं हम next वीडियो में तब तक के लिए goodbye and take care दोस्तो